Hello everyone, welcome back to our YouTube channel JK Study Info. I hope you are all doing well. Finally एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है JKSSB exam calendar के रिलेटेड। जितने भी एग्जाम्स हैं जो कैंसिल एग्जाम हुए हैं उनके रिलेटेड न्यू अपडेट निकल कर आ चुकी हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसके लिए वेट कर रहे थे। फाइनली एक बिग अपडेट आउट हो चुकी है। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना। चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखना ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है जो कि है JKSSB के रिलेटेड जो भी ऑल अपडेट्स आती हैं वहां पर आपको सबसे पहले मिलेगी, उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। फाइनली एक अपडेट आउट हो चुकी है जो कि एलजी की तरफ से आई हुई है। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसके लिए वेट कर रहे थे। फाइनली एक न्यू अपडेट आ चुकी है, वो अपडेट इस वीडियो में हम देखेंगे। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, ये है J and K students association, इनका ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट। यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया है LG assured and informed delegation that administration is going to conduct the re-examination of J&K Sub-Inspector JE and Finance Account Assistant by end of October this year. इन्होंने इसमें मेंशन किया है कि एलजी ने एश्योर दिया, एलजी ने कहा कि जितने भी एग्जाम्स कैंसिल हुए उनका री एग्जाम एंड ऑफ अक्टूबर में होने वाला है। जो एग्जाम्स है, जो भी कैंसिल एग्जाम्स हुए, चाहे JKSSB सब इंस्पेक्टर हो, फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट हो या जेई जल शक्ति हो, उनका जो एग्जाम है वो end of October this year होने वाला है। मतलब कि कुछ ही हफ्तों के बाद आपका एग्जाम होने वाला है इसी महीने में। उन्होंने यहाँ पर यह साफ साफ क्लियर किया है जो भी अपकमिंग रिक्रूटमेंट्स होगी, जो भी अपकमिंग रिक्रूटमेंट होगे वो अब क्लियर वे में होने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो इनका ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है। यहाँ पर इन्होंने साफ साफ ये भी मेंशन किया है, will not be separate, few have been arrested and are behind bars and there would not be compromise on merit. यहाँ पर इन्होंने ये भी मेंशन किया है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भी कहते थे कि अगर इतने सारे स्कैम हुए, जिन्होंने भी स्कैम किया था उनको अरेस्ट क्यों नहीं किया जाता है, उनको अभी तक सज़ा क्यों नहीं दी गई। लेकिन यहाँ पर इन्होंने साफ साफ कहा है कि उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जो अरेस्ट किए गए हैं और बाकी को भी जल्द ही पकड़ लिया जाएगा, किसी भी स्कैमर को छोड़ा नहीं जाएगा, अब कोई भी कंप्रोमाइज नहीं होगा मेरिट पर। ये साफ साफ इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया है। आप खुद भी चेक कर सकते हो, ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है J and K students association, आप सर्च कर सकते हो ट्विटर हैंडल पर, खुद भी देख सकते हो इसमें इन्होंने क्या मेंशन किया है। ये थी न्यू अपडेट एग्जाम कैलेंडर के रिलेटेड। जितने भी अपकमिंग एग्जाम्स है जो कैंसिल हुए हैं उनका री एग्जामिनेशन होने वाला है कुछ ही हफ्तों के बाद इसी महीने के एंड वीक में। यहाँ पर इन्होंने साफ साफ ये मेंशन किया है, कोई भी इसमें डिले नहीं होगा। ये थी न्यू अपडेट। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।
वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना और ये भी कमेंट करना कि आप किस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो। मिलते हैं अपने ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।